Hello traders and welcome back to the video. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे चार Intraday stocks के बारे में जो आप कल ट्रेड कर सकते हो और इन सभी के पीछे का लॉजिक और एनालिसिस पूरा हम डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम चार Intraday stocks के बारे में बात करेंगे ट्रेडर्स और इन सभी के पीछे का एनालिसिस और लॉजिक हम डिटेल में देखेंगे और किस stock में आप किस पॉइंट पे एंट्री ले सकते हो, क्या स्टॉप लॉस रहेगा, क्या टारगेट रहेगा, ये सब हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं ट्रेडर्स। जो कल के लिए, कल के सेशन के लिए फर्स्ट stock रहने वाला है हमारा, वो रहने वाला है हमारा एसीसी। गाइस यहाँ पे थोड़ा जल्दी में हूँ इसलिए वीडियो फटाफट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए आप जल्दी से जल्दी समझने की कोशिश करें कि क्या यहाँ पे एसीसी में एनालिसिस बन रहा है, ठीक है गाइस। तो गाइस यहाँ पे जो मार्केट है अभी बियरिश लग रहा है एंड आज का जो सेशन रहा बहुत ही यहाँ पे Banknifty ने और निफ्टी ने साइडवेज ट्रैवल करा, ठीक है। मार्केट आज साइडवेज रहा और थोड़ा पैनिक रहा माहौल यहाँ पे मार्केट के अंदर, प्रेशर बना रहा अभी इंडेक्सेस के ऊपर, सभी ऑल जो भी इंडेक्स थे बहुत बहुत लो पॉइंट पे चल रहे हैं, ठीक है। रेड रेड में अभी ट्रैवल कर रहे हैं सभी, साइडवेज रहा आज पूरा मार्केट बोल सकते हैं इसको एक लैंग्वेज में, ठीक है गाइस। तो यहाँ से एसीसी जो भी यहाँ पे एनालिसिस है, यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत बहुत यहाँ पे अप मोमेंट में एसीसी। तो यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन आया है आज। अगर यहाँ पे यहाँ से कल stock, यहाँ से कल stock अगर यहाँ से कल stock two two nine five पे निकलता है तो आप बाय कर सकते हो। यहाँ से अगर निकलता है, ठीक है गाइस, यहाँ से अगर निकलता है तो यहाँ से अगर निकलता है तो आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत ज़्यादा साइड साइडवेज ट्रैवल करने के बाद इसने अपने रेजिस्टेंस पॉइंट के नियर ही क्लोजिंग करा है। तो अगर यहाँ से कल निकलता है टू टू नाइन फाइव के आसपास तो आप बाय कर सकते हो। टारगेट हमारा रहेगा टू थ्री ज़ीरो सिक्स का एंड सेकंड टारगेट हमारा रहेगा टू थ्री वन ज़ीरो का एंड जो एस एल हमारा रहेगा, स्टॉप लॉस जो हमारा रहेगा वो रहेगा टू टू एट सिक्स का। तो अगर यहीं यहीं पे अगर आपको कल एसीसी में फॉल दिखता है, फॉल करता हुआ दिखता है अगर stock, तो गाइज यहाँ पे सेल कर सकते हो आप टू टू थ्री ज़ीरो पे एंड जो टारगेट हमारे वन के आ रहे हैं वो रह, वो रहेंगे टू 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 थ्री, ठीक है guys. And second second target हमारा रहेगा टू टू वन एट का, ठीक है। एस एल हमारा रहेगा टू टू थ्री एट का। तो गाइज ये था हमारा फर्स्ट इंटर stock जो आप कल ट्रेड कर सकते हो। सेकंड इंटर stock हमारा निकल के आ रहा है H D F C bank. तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो एच डी एफ सी में आप, मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा नेक्स्ट लो है, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक first time, second time, third time, fourth time and fifth fifth time यहाँ पे क्लोजिंग दे, दे रहा है अपना रेजिस्टेंस के पास, ठीक है। यहाँ से रिजेक्शन फेस कर रहा है बार बार, जो एच डी एफ सी है, जो stock है यहाँ से रिजेक्शन फेस कर रहा है। तो यहाँ पे मल्टीपल टाइम यहाँ पे रिजेक्शन फेस कर चुका है एंड मार्केट यहाँ पे बियरिश भी है। तो अगर कल यहाँ से मार्केट अप ट्रेंड मतलब यहाँ से रिवर्सल करता है मार्केट अप साइड में, ठीक है। तो गाइस इसको आप बाय कर सकते हो, ये बाय के लिए रिकमेंडेशन रहेगा मेरा। तो यहाँ पे बाय कर सकते हो आप वन थ्री एट फाइव पे एंड जो टारगेट निकल के आ रहे हैं हमारे one three nine two and second target हमारा रहेगा वन थ्री नाइन फाइव का। जो हमारा स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है इसमें वो रहेगा वन थ्री सेवन एट का, ठीक है गाइस। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो मल्टीपल टाइम यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर चुका है। अगर यहाँ से कल इस इसका ब्रेकआउट मिलता है हमें तो डेफिनेटली हम हमें बहुत अच्छे यहाँ पे मूव देखने को मिलेगा। अब तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट इंटरेस्ट stock है वो रहेगा हमारा महिंद्रा एंड महिंद्रा। महिंद्रा में महिंद्रा में क्या एनालिसिस है हम देख लेते हैं जल्दी जल्दी। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो डबल टॉप, यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा stock है बहुत अच्छे अप ट्रेंड में है, ठीक है गाइस। ये यहाँ से आप बहुत अच्छे अप, अप ट्रेंड में इसको देख दे, देख सकते हो। यहाँ से बहुत अच्छा रिवर्सल देखने को मिला हमें, यहाँ से अप ट्रेंड की ओर ही चल रहा है। तो गाइस यहाँ पे आज जो एम एम ने यहाँ पे जो एक ट्रेंड लाइन बन रहा है इसके नियर क्लोजिंग दी हुई है, जो कि मतलब मार्केट आज प्रेशर में था तो यहाँ पे stock के अंदर फॉल देखने को मिला। और यहाँ से <clears throat> जो stock है इसने रिटेस्ट भी कर लिया है अपना, यहाँ से लेके यहाँ जैसा कि आप देख रहे हो ये वाला ये वाला जो मैंने ड्रॉ करके रखा है यहाँ पे रिटेस्ट कर लिया है, ठीक है। अपना ये जो रेजिस्टेंस लेवल है, ये जो ट्रेंड लाइन है, इसको रजिस्टर सपोर्ट ले लिया है इधर, ठीक है। और यहाँ पे रिटेस्ट कर लिया है, यहाँ से फॉल नहीं किया हुआ है stock ने, ठीक है। तो अगर यहाँ से कल stock बाय का रहेगा, ये भी बाय के लिए रहेगा। एंड कल यहाँ से निकलता है अगर एट ज़ीरो एट पे तो आप बाय कर सकते हो। टारगेट हमारे रहेंगे eight one three and second target हमारा रहेगा एट वन सेवन का। और जो एस एल रहेगा इसके नीचे रहेगा जो कि हमारा रहेगा एट ज़ीरो ज़ीरो का। तो ये रहने वाला है हमारा कल के लिए थर्ड इंटरेस्ट stock जो आप कल ट्रेड कर सकते हो कल के सेशन के लिए। तो गाइज जो हमारा थर्ड इंटरेस्ट stock निकल के आ रहे हैं वो दैट इज़ रिलायंस। रिलायंस में क्या एनालिसिस है चलो फटाफट देख लेते हैं अभी। रिलायंस में हमारा एनालिसिस है गाइज, यहाँ पे जो हमारा stock है बहुत बहुत अच्छा एक अप मूव दे चुका है, ठीक है। तो यहाँ से जैसा कि मैंने अभी बोल रहा हूँ कि मार्केट बहुत ज़्यादा प्रेशर में है, तो यहाँ से ये stock भी फॉल करता हुआ दिखा है दो सेशन में, ठीक है गाइज। आज के सेशन में बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है। अगर यहाँ से आ, कल ये जो ट्रेंड लाइन है, ठीक है, यहाँ पे सपोर्ट लेके रखा हुआ है इसने, आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। यहाँ पे फर्स्ट टाइम यहाँ पे सपोर्ट लिया था जो कि बहुत अच्छा मूव दिया था अप साइड में, और आज भी यहाँ से थोड़ा सा फॉल किया था इधर, बट गाइज यहाँ से रिकवरी देखने को मिली है। और जो इसका रेजिस्टेंस लेवल है इसके नियर इसने क्लोजिंग दी हुई है, आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, ठीक है गाइज। ये जो एक रजिस्टर रजिस्ट कर रहा है एक ट्रेंड लाइन इसको, ठीक है। तो कल अगर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आता है, ठीक है, यहाँ से ब्रेकआउट आता है तो आप बाय कर सकते हो, जो कि हमारा रहेगा टू सेवन वन ज़ीरो पे। एंड जो टारगेट हमारे बन के निकल के आ रहे हैं, तो यहाँ पे जो टारगेट हमारे निकल के आ रहे हैं वो तो हमारे हमारे निकल के आ रहे हैं यहाँ तक टू सेवन फाइव वन तक के, ठीक है। यहाँ पे हाई लगा सकता है कल के सेशन में अगर यहाँ से निकलता है। तो आप बाय कर सकते हो इसको टू सेवन वन ज़ीरो पे। टारगेट हमारे रहेंगे two seven one eight and two seven two two के, ठीक है गाइस। एंड जो एस एल हमारा बन के निकल के आ रहा है इसमें वो that is two six nine nine, ठीक है। जो अगर यहाँ से सेल कर यहाँ पे फॉल करता हुआ दिख, दिखता है stock, रिलायंस का stock यहाँ से फॉल करता है कल के सेशन में, तो आप इसको सेल कर सकते हो टू सिक्स सेवन ज़ीरो पे। एंड जो टारगेट टारगेट हमारे बन के निकल के आ रहे हैं वो निकल निकल के आ रहे हैं यहाँ पे टू सिक्स सिक्स टू के। एंड सेकंड टारगेट हमारा बनेगा टू सिक्स फाइव सिक्स का। जो एस एल हमारा बनेगा इसमें वो बनेगा that is two six seven eight का, ठीक है गाइस। तो ये वाले stock जो चार स्टॉक्स मैंने आपको प्रोवाइड करे that is A C C, H D F C bank and Mahindra and Mahindra and Reliance, ठीक है। तो आप इनको कल अच्छे से ट्रैक करो एंड बहुत अच्छे प्रॉफिट्स मिलेंगे आपको इनके अंदर। जो एनालिसिस मैंने बताया अपने ट्रेडिंग व्यू पे भी आप बना के एक बार देख सकते हो खुद खुद के एनालिसिस, तो आपको बहुत ज़्यादा अपने ऊपर बिलीव होगा कि हाँ मतलब यहाँ से हमें ट्रेड लेना चाहिए। ये सब करने से बहुत अच्छे रिजल्ट मिले मिलेंगे आपको, ठीक है गाइस, इन फ्यूचर भी। तो गाइस ये थे आज के स्टॉक्स, मतलब कल के लिए stock जो ब्रेकआउट पे हैं। तो चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी थोड़ा सा जल्दी में हूँ इसलिए। और गाइस जिसको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो डेफिनेटली, ठीक है गाइस। चलो गाइस बाय बाय।